रोको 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 गाड़ी रोको ये नो पार्किंग एरिया है सर यहाँ पे आप गाड़ी ख़ड़ी नहीं कर सकते तू वो तक होने मुझे रोकने वाला तू जानता है मैं कौन हूँ? सर आप जो भी हो मुझे उपर से order है यहाँ पे कोई भी गाड़ी पार्क नहीं हो सकती तु मुझे order से का रहा है तु जानता है जो इस company का मालिक है न वो मेरा दोस्त है तुझे चाहूं तो दो मिनिट में नौकरी से निकलवा सकता हूँ सर मैं तो बस अपनी duty निभा रहा हूँ रोक तुझे मैं अभी बताता हूँ हावाई कैसे हो यार मैं company आया था और तुम्हाई गाड़ ने मेरे साथ बहुत बत्तमीजी की है बहुत बत्तमीज आद्मी रखा है तुमने अच्छा ऐसा किया आपके साथ उसने बात कराओ मेरी उससे लिबागार बात कर जी सर तुमने मेरे दोस्त की गाड़ी पारकिंग में लगाने से रोकी सर मैं तो सिर्फ आपके orders follow कर रहा हूँ सर वो समय नहीं जानता मैं तो मैं अभी काम से निकाल रहा हूँ सर सुनिये तो सर तुम जानते नहीं है तुमने किस से बत्तमीजी की है तुम जा सकती हो देखा मुझे रोकने का नतीजा अब गई ना तेरी नौकरी रोकता रहत सबको यहाँ पर पहुंच ही रहा हूँ यार अरे रास्ते में कितना ट्रैफिक है आज कल जानते तो हो बस पहुंच रहा हूं तो मैं अरे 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 लगता एक्सिदेंट हो गया है यह तो वही आदमी है जिसने मुझे नौकरी से निकलवाया था इसे तो यही मरने के लिए छोड़ देना चाहिए अरे नहीं यार इसे अगर मैंने यहीं पे छोड़ दिया तो यहीं तड़ब के मर जाएगा इसको लेके चलता हूं है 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 हरे अख आप अब क्या लेनी आयों साफ मैं मैंने तुम्हारे साथ इतना गलत किया मेरी वज़े से तुम्हारी नौकरी भी चली गई फिर भी तुमने मेरी जान बचाई ये तो मेरा फर्ज था साहब क्योंकि इंसानियत आज भी जिन्दा है जरूरी नहीं जो आपके साथ बोरा करे आप भी उसके साथ बोरा ही करो इंसानियत तो ये है कि जो आपके साथ बोरा करे आप उसके साथ अच्छा करके दिखाओ यही जिन्दगी की हकीकत है सही कहा मेरे भाई मेरी वज़े से तुम्हारी नौकरी गई थी न कल से तुम मेरी कमपनी में काम करोगी बहुत बहुत शुक्रिया साहब